क्लास एट्थ इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे chapter number eight comparing quantities की एक्सरसाइज 8.2 का Introduction. तो इसके Introduction में आपको वो सारी चीज़ें पढ़नी है जिसकी ज़रूरत आपको एक्सरसाइज में पड़ेगी, जिसमें पहली चीज़ है आपके पास कॉस्ट प्राइस। कॉस्ट प्राइस ये वह मूल्य होता है जिस पर कोई वस्तु खरीदी जाती है। मीन्स कोई शॉपकीपर अगर कोई सामान खरीदता है तो वो उसने कितने रुपए में खरीदा, वो रुपए क्या कहलाते हैं, वो रुपए कहलाते हैं कॉस्ट प्राइस। उसके बाद वो उस सामान को बेचता है तो जितने रुपए में उस सामान को बेचेगा वो रुपए क्या कहलाएँगे, वो कहलाएँगे सेलिंग प्राइस। सेलिंग प्राइस ये वह मूल्य है जिस पर कोई वस्तु बेची जाए। उसके बाद जब वो सामान को खरीदने के बाद बेचेगा तो उसको या तो प्रॉफिट होगा, प्रॉफिट को ही हम गेन भी कह सकते हैं, मीन्स लाभ होगा, या फिर लाभ को ही हम क्या कहते हैं, फायदा। या फिर ऐसा हो सकता है कि उसको क्या हो जाए, लॉस हो जाए। लॉस मीन्स हानि या फिर नुकसान। तो हम ये देखते हैं कि कौन से केस में उसको प्रॉफिट होगा और कौन से केस में उसको लॉस होगा, इनके फॉर्मूले क्या होते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में भी पढ़ना है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं दो केस, जिसके अंदर पहला केस हम पढ़ेंगे प्रॉफिट का और दूसरा केस किसका पढ़ेंगे हम, लॉस का। तो मान लीजिए एक शॉपकीपर है और उस शॉपकीपर के पास दो चीज़ हैं, एक है पेन और एक है नोटबुक। ठीक है, ये दो चीज़ हैं। और ये मान लिया कि उसने एक जो पेन था वो पेन कितने रुपीज़ का खरीदा, वो सीपी हमने मान लिया ट्वेंटी रुपीज़। तो ट्वेंटी रुपीज़ क्या हो गया, ये हो गया पेन का सीपी, मीन्स कितने रुपए में उसने पेन खरीदा, ट्वेंटी रुपीज़ का। उसके बाद उसने उस पेन को बेचा कितने रुपए में, मान लीजिए ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ दिख रही होगी कि खरीदा कम में, बेचा ज़्यादा में। इसका मतलब यहाँ पर एसपी बड़ा है सीपी से, बड़े की तरफ ये मुंह खोल देते हैं, मुंह खुला हुआ है ना, ये वाला साइन बड़े का है। अगर एसपी बड़ा है और सीपी छोटा है तो हमेशा वहां पर क्या होगा, प्रॉफिट होगा। और प्रॉफिट कैसे निकालोगे, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ट्वेंटी रुपीज़ का तो उसने वो खरीदा था और ट्वेंटी फाइव का बेच दिया, तो उसको क्या हो गया यहाँ पर, प्रॉफिट हो गया। प्रॉफिट मीन्स फायदा कितने का, तो उसके लिए एसपी में से क्या माइनस कर देंगे, सीपी। तो एसपी में से सीपी माइनस करोगे तो कितना आएगा हमारे पास, फाइव रुपीज़। तो फाइव रुपीज़ का उसे क्या हो गया, फायदा हो गया। अब दूसरा केस देखते हैं नोटबुक का। मान लीजिए एक नोटबुक उसने खरीदी थी कितने रुपए की, फिफ्टी रुपीज़ की। ठीक है, खरीदने को क्या कहते हैं हम, कॉस्ट प्राइस। उसके बाद उसने उस नोटबुक को बेचा और मान लीजिए वो नोटबुक कितने रुपए की बेच दी उसने, फोर्टी रुपीज़ की। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि फिफ्टी रुपीज़ की तो खरीदी और फोर्टी में बेचारे ने बेच दी। तो जब भी ऐसा केस होगा कि सीपी ज़्यादा हो और एसपी कम हो तो वहां पर क्या होगा, वहां पर लॉस होगा। जैसे यहाँ पर एसपी छोटा है और सीपी बड़ा है, इसीलिए ये जो साइन है सीपी की तरफ खुल गया है इस बार।
ठीक है तो यहाँ पर क्या हुआ है उसको लॉस। तो लॉस के लिए क्या करते हैं? सीपी में से एसपी माइनस करते हैं। सीपी ज़्यादा है एसपी कम है। तो सीपी माइनस एसपी तो यहाँ से हमारे पास 50 माइनस फोर्टी कितने रुपए का नुकसान हुआ उसको? टेन रुपीज़ का। इस वाले केस में क्या हुआ था उसको? फाइव रुपीज़ का फ़ायदा। तो यहाँ से हम कह सकते हैं प्रॉफिट का फॉर्मूला तो ये होता है और लॉस का फॉर्मूला ये होता है। ठीक है? अब इन दोनों से ही हम ये चीज़ कह सकते हैं कि प्रॉफिट परसेंट कैसे निकालें और लॉस परसेंट कैसे निकालें, क्योंकि क्वेश्चन हमारे पास ऐसे भी आएँगे जिसमें हमें प्रॉफिट परसेंट निकालनी होगी और लॉस परसेंट। मीन्स रुपए में तो फाइव का फ़ायदा है, लेकिन परसेंट में कितने का फ़ायदा है ये बताइए। जैसे यहाँ पर लॉस में कितने रुपए का लॉस हुआ है? टेन रुपीज़ का, लेकिन परसेंट में कितने परसेंट का लॉस है ये चीज़ बताइए। तो प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला क्या होता है? प्रॉफिट परसेंट इक्वल टू होता है profit upon CP into hundred. ठीक है? और इसी तरीके से लॉस परसेंट का फॉर्मूला क्या होता है? वो होता है loss upon CP into hundred. देखो, दोनों ही जगह अपॉन में क्या आएगा? सीपी। अब ये क्यों आता है? इस चीज़ को बारे ध्यान से समझो कि जैसे मान लीजिए उसने ट्वेंटी रुपीज़ खर्च किए थे पेन को खरीदने में और उसके बाद उसको मिले कितने? बेचने के बाद ट्वेंटी फाइव। तो इस ट्वेंटी फाइव में ट्वेंटी रुपीज़ तो वही है जो उसने खर्च किए थे, पाँच रुपये और उसको एक्स्ट्रा मिले। तो उसको एक्स्ट्रा रुपए किस पे मिल रहे हैं? मीन्स ये जो पाँच रुपए का फ़ायदा हुआ है, ये किस पे हुआ है? उसको सीपी पे ही तो हुआ है। इस सीपी पे ही उसको पाँच रुपए एक्स्ट्रा मिले थे, इसीलिए यहाँ पर प्रॉफिट पाँच रुपए का और ये पाँच रुपए एक्स्ट्रा किस पे मिल रहे हैं उसको? बीस पर और इंटू हंड्रेड। इस ट्वेंटी से कट गया कितनी बार? फाइव बार। ट्वेंटी के टेल में हंड्रेड फाइव बार आता है। तो कितना आया हमारे पास? ट्वेंटी फाइव परसेंट। मीन्स रुपए में तो पाँच का फ़ायदा है, लेकिन परसेंट में कितने का फ़ायदा हुआ उसे? ट्वेंटी फाइव परसेंट का फ़ायदा हुआ। अब इसमें देखो कि यहाँ पर लॉस में भी अपॉन में सीपी क्यों लिया है? जब उसने फिफ्टी रुपीज़ का वो नोटबुक खरीदी थी और बेच कितने में दी? फोर्टी में। तो उसे दस रुपए का नुकसान सीपी पे ही तो हुआ। इस सीपी में ही तो उसको दस रुपए कम मिले। तो हमेशा हमें जो फ़ायदा होता है वो भी सीपी पर ही होता है और लॉस भी हमें किस पे होता है? सीपी पर। इसीलिए हम हमेशा नीचे अपॉन में डिनोमिनेटर में क्या लेंगे? सीपी। तो यहाँ पर लॉस कितने रुपए का हुआ है? टेन रुपीज़ का। सीपी क्या था? सीपी था हमारे पास फिफ्टी और अपॉन में फिफ्टी के बाद इधर मल्टीप्लाई में हंड्रेड तो फिफ्टी के टेबल में हंड्रेड कितनी बार आता है? टू बार। तो टेन टू जा कितने हो गए? ट्वेंटी परसेंट। मीन्स उसको लॉस हुआ है ट्वेंटी परसेंट का। तो ये दो फॉर्मूले और बने आपके पास, एक प्रॉफिट परसेंट का और साथ में एक लॉस परसेंट का। ये चार फॉर्मूले इंपॉर्टेंट हैं जो आपको एक्सरसाइज में हेल्प करेंगे। इन चारों फॉर्मूलेज को अब मैं पेपर पे लिख के दिखाता हूँ।
तो यहाँ पर हमने लिख लिया है कि अगर एस पी ज़्यादा होगा सी पी से तो वहाँ पर हमारे पास क्या होगा? प्रॉफिट और प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? S P minus C P profit percent equal to हो जाएगा profit upon C P into hundred अगर सी पी ज़्यादा है मीन्स हमने खरीदा ज़्यादा में और बेचा कम में तो वहाँ पर क्या होगा हमारे पास? लॉस लॉस का फॉर्मूला हो जाएगा C P minus S P और लॉस परसेंट क्या हो जाएगा? Loss upon C P into hundred जो फॉर्मूले मैंने अभी आपको एग्ज़ाम्पल से बताए हैं, ठीक है? ये फॉर्मूले बताए ना profit equal to S P minus C P profit equal to S P minus C P और ऐसे ही loss equal to C P minus S P तो loss equal to C P minus S P उसके बाद ये दोनों इनके परसेंटेज के फॉर्मूले। तो अगर हमारे पास ये सारी चीज़ें आ जाएँ तो हम किसी भी क्वेश्चन का प्रॉफिट और लॉस बता सकते हैं। अब इसके बाद हम थोड़ा सा ये चीज़ और देखते हैं कि अगर हमारे पास प्रॉफिट परसेंट दे रखा हो और सीपी दे रखा हो तो हम एसपी कैसे निकालते हैं? या फिर अगर हमें एसपी दे रखा हो और प्रॉफिट परसेंटेज दे रखा हो तो हम सीपी कैसे निकालते हैं? देखो मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ, ये चीज़ ध्यान से समझ लेना, क्योंकि क्वेश्चन जब करोगे तो उस क्वेश्चन में ये वाले जो फॉर्मूले हैं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको काम आएँगे। तो देखो दो फॉर्मूले और हैं हमारे पास, एक एसपी का फॉर्मूला है hundred plus profit percent upon hundred into CP और एक है SP equal to hundred minus loss percent upon hundred into CP. दोनों फॉर्मूले हैं बिल्कुल सेम ही, लेकिन इसमें प्रॉफिट क्या होता है प्लस और इसमें लॉस क्या होता है माइनस, क्योंकि जब भी प्रॉफिट होता है हमें एक्स्ट्रा रुपीज मिलते हैं, मीन्स हमारे पास पैसे बढ़ते हैं, इसीलिए यहाँ पर क्या आ गया प्लस। जब भी लॉस होता है तो हमारे पास से पैसे घटते हैं, तो इसीलिए वहां पर क्या लगा दिया है माइनस। अब ये दोनों फॉर्मूले कैसे बनाए गए हैं और क्यों, कहाँ पर इनका यूज होगा, इसके लिए हम एक एग्जांपल देखते हैं, फिर आपको ये दोनों फॉर्मूले बहुत ज़्यादा इजी लगेंगे। और कोई भी क्वेश्चन अगर आता है तो इन डायरेक्ट फॉर्मूलेज को हम यूज करेंगे और हमारे पास सारे क्वेश्चन हमारे हो जाएंगे। तो देखो एक एग्जाम्पल हम लेते हैं कि मान लीजिए एक लड़का है राम और उसने एक टीवी खरीदा, तो सीपी ऑफ टीवी, मान लीजिए उसने टीवी कितने रुपीज का खरीदा है, फाइव थाउजेंड रुपीज का, और उसको प्रॉफिट कमाना है उस पर, प्रॉफिट कितने का कमाना है उसको, टेन परसेंट का। तो इसको करने के दो तरीके हैं, एक तरीका तो जो मैं अब आपको बता रहा हूं और एक हम निकालेंगे इस फॉर्मूले से। आप देखोगे फॉर्मूले से करना आसान है या ये लॉन्ग मेथड जो है इससे आसान है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि प्रॉफिट उसको कितने रुपए का होता है। तो प्रॉफिट इक्वल टू कैसे निकालेंगे, टेन परसेंट ऑफ सीपी। तो टेन परसेंटेज हटाते हैं तो अपॉन में क्या आता है हंड्रेड, ऑफ की जगह मल्टीप्लाई और सीपी की जगह कितने रुपए हैं फाइव थाउजेंड। ये दो जीरो से ये दो जीरो क्या हो गई कैंसिल। उसके बाद इस टेन की इस फिफ्टी में करते हैं मल्टीप्लाई, तो टेन इंटू फिफ्टी क्या हो गया फाइव हंड्रेड।
मीन्स उसने जो ये टीवी फाइव थाउज़ेंड का खरीदा था, उसको वो कितने रुपए में बेचेगा? फाइव थाउज़ेंड तो उसको चाहिए ही, और साथ में फाइव हंड्रेड रुपीज़ उसको प्रॉफिट के चाहिए। तो वो कितने रुपए में बेचेगा? तो एस पी इक्वल टू हो जाएगा कि उसको फाइव थाउज़ेंड तो वो रुपए चाहिए जितने का उसने वो खरीदा, और पाँच सौ रुपये उसको चाहिए प्रॉफिट के। तो वो five thousand five hundred rupees का उसको बेचेगा। तो ये तो हो गया लॉन्ग मेथड एक। अब हम देखते हैं कि क्या इस फॉर्मूले से हमारे पास क्वेश्चन का आंसर आता है। तो देखिए एसपी का फॉर्मूला यहाँ पर बताया है hundred plus profit percent upon hundred into CP. तो प्रॉफिट कितने का चाहिए उसको? प्रॉफिट चाहिए टेन परसेंट का। तो टेन आ गया। अपॉन में हंड्रेड और सीपी कितना? सीपी है हमारे पास फाइव थाउज़ेंड। ठीक है? पहले इन दोनों को करेंगे हम क्या? प्लस। तो हंड्रेड में जब टेन को प्लस करोगे तो ये आएगा one hundred ten upon hundred into five thousand. दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल हो गई। वन हंड्रेड टेन की मल्टीप्लाई किसमें कर लेंगे हम? फिफ्टी में। तो दो ज़ीरो एज it is आ जाएँगी और इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव। तो देखो यहाँ पर डायरेक्ट आपके पास क्या आ गया? एस पी आ गया। तो एक तरीका तो ये है, आपको अगर ये तरीका समझ में आया हो तो आप इस तरीके से भी क्वेश्चन को कर सकते हो और एक तरीका ये है जिसके अंदर हम ये वाला फॉर्मूला लगा देते हैं। ठीक है? ये फॉर्मूला समझ में आया ना? अब अगर मान लीजिए यहाँ पर प्रॉफिट परसेंट ना हो के लॉस परसेंट होता तो यहाँ पर हम लॉस परसेंट लिख देते और वो क्या हो जाता है यहाँ पर? माइनस। चलो उसका भी एक एग्जांपल देख ही लेते हैं। फिर उसके बाद हमको ये दोनों फॉर्मूले बिल्कुल क्लियर हो जाएँगे और जब कोई क्वेश्चन आता है तो इन फॉर्मूलेज का भी हेल्प से हम क्वेश्चन को कर सकते हैं। एक फॉर्मूला ये वाला और एक फॉर्मूला ये वाला। ठीक है, ये ध्यान से कर लेना क्योंकि स्कूल में ये फॉर्मूलेज वगैरह नहीं बताए जाते हैं और ये इन फॉर्मूले को यूज़ करके हम क्वेश्चन को बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हैं। मान लीजिए यहाँ पर जैसे हमने एक लड़का लिया था कि राम नाम का और उसने वो जो टीवी था वो प्रॉफिट में बेचा था। अब इसी तरीके से हम एक एग्जांपल लेते हैं। हमारे पास एक लड़का है, मान लीजिए श्याम। उसने भी टीवी कितने रुपए का खरीदा है? उसने भी टीवी खरीदा है फाइव थाउज़ेंड रुपीज़ का, ठीक है? और उसने कितने में बेचा उसको? लॉस पर बेचा। कितने परसेंट के लॉस पर? टेन परसेंट के लॉस पर। तो एक तरीका तो ऐसे ही है, जैसे यहाँ पर आपने प्रॉफिट निकाला, ऐसे इसका क्या निकालेंगे? लॉस। तो लॉस इक्वल टू क्या होता है? Loss percent of CP means ten percent of CP. तो टेन ऊपर, हंड्रेड नीचे, ऑफ़ की जगह मल्टीप्लाई और सीपी कितना है? फाइव थाउज़ेंड। ये दो ज़ीरो से ये दो ज़ीरो कैंसिल हो गए, टेन इंटू फिफ्टी कितना हो गया? फाइव हंड्रेड रुपीज़ का उसको नुकसान होगा। तो अब वो कितने रुपए में बेचेगा उसको? तो फाइव थाउज़ेंड का तो उसने खरीदा था और पाँच सौ रुपये का उसको नुकसान हो गया। तो नुकसान हमेशा माइनस होता है, तो वो कितने रुपए में बेच देगा उस टीवी को? फोर थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड में। अब इसी क्वेश्चन को हम अगर फॉर्मूले से करते, इस वाले फॉर्मूले से, तो ये फॉर्मूले से देखो कैसे बिल्कुल सिंपल हो जाता और एक बार में ही हमारा आंसर आ जाता। तो हमारे पास ये जो फॉर्मूला है S P equal to hundred minus loss percent. Loss percent कितना है? टेन।
तो टेन लिख लिया अपॉन में हंड्रेड और सीपी कितना है हमारे पास? सीपी है फाइव थाउज़ेंड। हंड्रेड में से टेन गए तो कितना आया? Ninety upon hundred into five thousand. दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कट गई। नाइन फाइव जा कितना हो गया? फोर्टी फाइव और दो ज़ीरो एज it is आ गए। अब यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये क्वेश्चन की लेंथ कितनी है और यहाँ पर हमारा चार स्टेप के अंदर ये फॉर्मूला और उसके बाद ये तीन स्टेप हमारा ये आंसर आ जाता है। तो इस तरीके से आप कह सकते हो कि ये दो फॉर्मूले बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। अगर हमारे पास प्रॉफिट परसेंट और सीपी दे रखा होगा तो हम एसपी इससे निकाल देंगे। अगर लॉस परसेंट और सीपी दे रखा होगा तो एसपी हम इससे निकाल देंगे। इसी से ही दो फॉर्मूले और बना सकते हो। अगर सीपी निकालना है तो सीपी निकालने के लिए क्या करेंगे? देखो इधर बता देता हूँ, इन्हीं दोनों से दो फॉर्मूले कैसे बनेंगे। इस वाले फॉर्मूले से एक फॉर्मूला बनाते हैं हम कि अगर हमारे पास सीपी नहीं गिवन हो, एसपी गिवन हो, तो सीपी कैसे निकालेंगे? इस हंड्रेड को भेज देंगे इधर मल्टीप्लाई में, तो ये आ जाएगा एसपी इंटू हंड्रेड अपॉन ये हंड्रेड प्लस प्रॉफिट, ये सीपी के इधर मल्टीप्लाई में न्यूमरेटर में, तो ये इधर चला जाएगा क्रॉस मल्टीप्लाई से अपॉन में हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंट और इक्वल टू में क्या बचा? सीपी। एक फॉर्मूला हमारे पास ये बन गया। अगर हमें सीपी निकालना हो और एसपी और प्रॉफिट हमें क्वेश्चन में गिवन हो, ऐसे इस वाले को हम बना लेते हैं, तो ये हंड्रेड चला जाएगा इस एसपी के मल्टीप्लाई में, तो ये हो जाएगा एसपी इंटू हंड्रेड अपॉन ये हंड्रेड माइनस लॉस कहाँ जाएगा इसके अपॉन में, हंड्रेड माइनस लॉस परसेंट और इक्वल टू में क्या बचा? सीपी। ठीक है, ये चार फॉर्मूले बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इन चारों फॉर्मूलेज को देख लो। अगर एसपी निकालना है प्रॉफिट और सीपी दे रखा होगा, अगर एसपी निकालना है लॉस और सीपी दे रखा होगा, तो हम इस वाले फॉर्मूले को या फिर इसको, डिपेंड करता है लॉस पे और प्रॉफिट पे। अगर हमें सीपी पूछा हो तो हम इसको लगा देंगे। इस वाले केस में हमें एसपी दे रखा होगा या प्रॉफिट दे रख, एसपी और प्रॉफिट दे रखे होंगे, इसमें हमें एसपी और लॉस दे रखे होंगे। ये चार फॉर्मूले और हैं। अब इन चारों फॉर्मूलेज की हेल्प से हम बाकी के जितने भी क्वेश्चंस हैं उन सबको कर देंगे। तो मैंने जो आपको सारे फॉर्मूले समझाए हैं उन सारे फॉर्मूलेज को मैंने एक कॉपी पे नोट कर दिया है, इनको आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो। अब जब हम क्वेश्चन करेंगे तो इन फॉर्मूले का हमको बार बार ज़रूरत पड़ेगी, तो हम इन फॉर्मूले को वहाँ से यूज़ कर लेंगे। तो ये तो आपके पास हुआ cost price, selling price, profit और लॉस के बारे में। इस एक्सरसाइज में हमारे पास दो तीन चीज़ें और आएँगी, उनको भी हम देख लेते हैं। एक है हमारे पास मार्क्ड प्राइस क्या होता है और एक है हमारे पास कुछ टैक्सेस के बारे में भी पढ़ना है हमें। तो मार्क्ड प्राइस क्या होता है उसके बारे में देखो ध्यान से कि कई बार क्या होता है कि जब हम कोई सामान खरीदने के लिए जाते हैं तो उस सामान पर जो कॉस्ट लिखी हुई होती है, उस लिखी हुई कॉस्ट को हम क्या कहते हैं, मार्क्ड प्राइस।
मार्क्ड प्राइस ठीक है? और उसके बाद जो उसको सामान को बेचने वाला होता है शॉपकीपर, जितने में वो सामान को बेच कर दे देता है, वो जो रुपए होते हैं उनको हम क्या कहते हैं? सेलिंग प्राइस तो जब मार्क्ड प्राइस मान लीजिए किसी पेन का है मान लीजिए कोई पेन है आपके पास और वो पेन का प्राइस कितना है? फिफ्टी रुपीज़ ये पेन का प्राइस किसी दुकानदार ने कितना लिख रखा है? फिफ्टी रुपीज़ लेकिन वो उसको बेच कितने में देता है? फोर्टी रुपीज़ का उसको बेच देता है। तो यहाँ पर उसने टेन रुपीज़ का हमें क्या दे दिया? डिस्काउंट दे दिया। तो यहाँ से हमारे पास डिस्काउंट का एक कॉन्सेप्ट निकल के आता है कि डिस्काउंट इक्वल टू क्या होता है? जो भी मार्क्ड प्राइस होगा एमपी मीन्स मार्क्ड प्राइस उसमें से हम सेलिंग प्राइस को क्या कर देते हैं? माइनस। तो मार्क्ड प्राइस फिफ्टी रुपीज़ था, सेलिंग प्राइस फोर्टी रुपीज़ तो उसने हमें कितने रुपए का डिस्काउंट दिया? टेन रुपीज़ का। ठीक है? तो इस तरीके से हमारे पास एक चीज़ आएगी हमारे पास क्वेश्चन है मार्क्ड प्राइस, एक आएगा सेलिंग प्राइस और एक क्या आएगा हमारे पास डिस्काउंट। ठीक है? ये चीज़ ध्यान से समझ लेना। अब डिस्काउंट के अलावा डिस्काउंट परसेंटेज भी होती है। जैसे एक एग्जांपल हम लेते हैं, मान लीजिए एक बुक है, ठीक है, और उस बुक के ऊपर उसने लिख रखा है मार्क्ड प्राइस कितना, हंड्रेड रुपीज। कोई शॉपकीपर है, उसने अपनी बुक के ऊपर कितने लिख रखे हैं, हंड्रेड रुपीज। उसके बाद वो कह रहा है कि भाई मैं इसके ऊपर डिस्काउंट दे रहा हूँ आपको ट्वेंटी परसेंट का। उसने हमें डिस्काउंट दे दिया कितने का, ट्वेंटी परसेंट का। तो ये तो परसेंट में है, रुपए में कितने का डिस्काउंट देगा वो हमको? तो डिस्काउंट निकालने के लिए हम क्या काम करेंगे, ट्वेंटी परसेंट निकाल लेंगे हंड्रेड का, ट्वेंटी परसेंट ऑफ हंड्रेड। तो ट्वेंटी परसेंट हटाते हैं तो अपॉन में हंड्रेड, ऑफ की जगह मल्टीप्लाई और हंड्रेड। इस हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल हो गया, कितना आ गया, ट्वेंटी रुपीज। तो डिस्काउंट जब भी हमें मिलता है तो हमें रुपए कम करके देने पड़ते हैं, क्योंकि डिस्काउंट का मतलब अगर मान लीजिए उसने हंड्रेड रुपीज उसके ऊपर लिख रखे थे तो ट्वेंटी रुपीज का अगर उसने डिस्काउंट दिया तो हमें अब रुपए उसको ट्वेंटी रुपीज कम करके देने पड़ेंगे। इसका मतलब अब हमें उसे कितने रुपए देने पड़ेंगे, सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा, मतलब कितने रुपए की बेच देगा वो, हंड्रेड रुपए उसने लिख रखे थे और ट्वेंटी रुपीज उसमें से कम हो जाएँगे, तो वो हमें अस्सी रुपए की उस बुक को दे देगा। ठीक है, तो ये आपका क्या कॉन्सेप्ट हो गया, ये हो गया मार्क्ड प्राइस का और डिस्काउंट का। इसके अलावा आपको दो तीन चीजें और पता होनी चाहिए। जैसे इस क्वेश्चन, इस एक्सरसाइज में आपके पास कुछ टैक्सेस भी आएँगे। जैसे टैक्सेस में कौन कौन से टैक्स आएँगे आपके पास, एक टैक्स आपने सुना होगा सेल्स टैक्स। टैक्स बहुत सारे तरीके के होते हैं। एक आप सुनोगे इसके अंदर value added tax, value added tax जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम क्या कहते हैं, वी ए टी, वैट। और एक जो आजकल बहुत ज्यादा है चला हुआ वो है जी एस टी, जिसको आप शॉर्ट फॉर्म में जी एस टी कह देते हो। उसकी फुल फॉर्म क्या है, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स। ठीक है, तो जब भी टैक्स वगैरह हम देते हैं तो टैक्स वगैरह देने पर हमको एक्स्ट्रा रुपए देने पड़ते हैं। जैसे जब हमें डिस्काउंट मिला था तो हमने रुपए कम करके दिए थे, लेकिन अगर हम पे टैक्स लगता है तो टैक्स लगाने वाला जो होता है वो हमसे एक्स्ट्रा रुपीज लेता है। जैसे इसका भी एक एग्जांपल देख लेते हैं। मान लीजिए आपने एक नोटबुक खरीदी, ठीक है? नोटबुक। और मान लीजिए उस नोटबुक का जो रुपए थे, वो नोटबुक कितने की थी, उसका जो कॉस्ट दे रखा था, कॉस्ट ऑफ़ नोटबुक, वो हमें दे रखी थी, नोटबुक, वो हमें दे रखी थी मान लीजिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ की। एक नोटबुक है फाइव हंड्रेड रुपीज़ की। अब वो उसमें कह रहा है कि आपको टैक्स भी देना पड़ेगा और टैक्स परसेंटेज कितना है? टैक्स परसेंटेज है मान लीजिए टेन परसेंट। तो अब टैक्स कितने रुपए का हम देंगे? टैक्स रुपए में हम निकालते हैं तो वो हो जाएगा ten percent of five hundred. तो टेन परसेंटेज हटाएँगे तो अपॉन में हंड्रेड, ऑफ़ की जगह मल्टीप्लाई और फाइव हंड्रेड, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल। अब टेन की फाइव में मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन फाइव जा कितना हो जाएगा? फिफ्टी। इसका मतलब जब हम नोटबुक खरीदेंगे तो वो फाइव हंड्रेड रुपीज़ तो हमसे लेगा ही और साथ में हमसे टैक्स भी लेगा कितने रुपए का? फिफ्टी रुपीज़ का। तो इस तरीके से हम ये कह सकते हैं कि जब हमको वो सामान मतलब वो नोटबुक ले, लेनी होगी तो टोटल अमाउंट कितना पे करेंगे हम? टोटल अमाउंट हम पे करेंगे फाइव हंड्रेड और प्लस फिफ्टी, कितना? फाइव हंड्रेड फिफ्टी। तो यहाँ से आपको एक चीज़ पता चल गई होगी कि जब भी हमको डिस्काउंट मिलेगा तो डिस्काउंट मिलने पर हम रुपए क्या करेंगे? माइनस करके देंगे। और जब भी हमको टैक्स देना पड़ता है तो टैक्स देने पर हमको रुपीज़ एक्स्ट्रा देने पड़ते हैं। ठीक है, तो ये कुछ कॉन्सेप्ट ऐसे हैं जिसको आप अपने जितने भी एक्सरसाइज के क्वेश्चन हैं उन सब में अप्लाई कर सकते हो। ये Introduction ध्यान से देख लेना एक दो बार, उसके बाद जब आप एक्सरसाइज करोगे तो एक्सरसाइज बिल्कुल ही आसान आपको लगेगी। और अगर इस Introduction में आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आई हो तो कमेंट कर देना मुझको।